इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है उजले वाले मटर। मटर को मैंने पूरी रात पानी में भिगो कर रखा है, जिससे कि ये फूल चुका है। अब मैंने इसे धोकर साफ कर दिया है। अब हम लेंगे स्लाइस कटे हुए प्याज, हरी मिर्च, लहसुन की कुछ कलियाँ और टमाटर। आप चाहें तो आप अपनी इच्छा के अनुसार उजला मटर के जगह पे हरा मटर भी ले सकते हैं। सेम प्रोसेस से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो मटर में हम सबसे पहले स्लाइस कटे हुए प्याज को इस तरह से हाथों से रफ करते हुए इसमें डालेंगे। जब हम इस तरह से प्याज को रगड़ रगड़ कर हम इसमें डालेंगे तो प्याज के जो भी लेयर है वो अच्छे से खुल जाएंगे, जिससे कि ग्रेवी बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होगी। अब इसमें जाएगा दो हरी मिर्च बीच से चीरा लगे हुए और कटे हुए टमाटर। साथ ही जाएगा कुछ मसाले, जिसमें मैंने लिया यहाँ पे अपने स्वाद के अनुसार डेढ़ छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर भी आप अपने हिसाब से लें, कम ज़्यादा जैसा खाना पसंद करते हैं। दो चुटकी हींग, एक चौथाई छोटी चम्मच काली नमक, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, दो तेज पत्ते, लहसुन का दरदरा सा पेस्ट, आप चाहें तो फाइन पेस्ट भी ले सकते हैं, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच काली मिर्च जिसे मैंने दरदरा सा कूट लिया है, और थोड़ा सा कसूरी मेथी। आप चाहें तो इसमें अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब इसमें जाएगा सरसों का तेल, जिसे हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। इतना गर्म करेंगे कि उससे धुआं निकलने लगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम उसे ठंडा करके इसमें डाल देंगे। तो सारे मसाले इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल लेने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि सारे मसाले, मटर, प्याज, टमाटर जो भी हमने इसमें डाला है वो अच्छे से एक दूसरे में कोट हो जाए। ऐसे तो matar ki sabji आपने बहुत बार बनाई होगी, खाई होगी, लेकिन आप एक बार इस तरह से matar ki sabji बनाइए, बहुत ही कम समय में matar ki sabji बनकर तैयार होगी और टेस्ट आपको इसका इतना पसंद आएगा कि आप जब भी मटर बनाएंगे बस इसी तरह से मटर की स्टू ही बनाना पसंद करेंगे। सारे मसाले मिक्स कर लेने के बाद हम इसे प्रेशर कुकर में डाल देंगे। अगर आपके घर में कोई मेहमान आ जाते हैं, आपके पास समय कम मिलता है सब्जियों को बनाने में, तो आप इस तरह से matar ki sabji बनाइए, आपके गेस्ट को भी पसंद आएगा और आपकी तारीफ़ करते रहेंगे, इतने स्वादिष्ट बनेगी इसकी ये रेसिपी। सारे मटेरियल्स को प्रेशर कुकर में डाल लेने के बाद मैंने यहाँ पे दो गिलास पानी इस पैन में डाला है, जिसमें हमने सारे मसालों को मिक्स किया था, जिससे कि सारे मसाले अच्छे से पानी में मिक्स होकर वापस से प्रेशर कुकर में चला जाए। अब इसमें हम एक्स्ट्रा पानी दो गिलास और डालेंगे, यानी कि टोटल मैंने यहाँ पे चार गिलास पानी डाला है, जिससे कि परफेक्ट ग्रेवी बनकर तैयार होगी। पानी को और मटर को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसे ढक्कन से कवर कर देंगे और पाँच सीटी लगाकर हम मटर को अच्छे से पका लेंगे। तो पहली सीटी हम हाई फ्लेम पे लगाएंगे और बाकी के चार सीटी लो टू मीडियम फ्लेम पे हम लगाएंगे, जिससे कि मटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
चार सीटी लग चुकी है, ये रही पांचवी सीटी। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। तो कुकर ठंडा हो चुका है। अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि मटर अच्छे से पका है या नहीं। यदि आपके मटर नहीं पके हैं तो ऐसे कंडीशन में आप लो फ्लेम पे दो सीटी और लगा लें, जिससे कि मटर अच्छे से पक जाए। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कैसे स्टू बनकर तैयार हुई है मटर की। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आपको ग्रेवी की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी और पतली चाहिए तो आप ऐसे में आधा गिलास पानी और डाल दें, बशर्ते आप पानी को थोड़ा सा गर्म करके ही डालें, जिससे कि ग्रेवी का टेस्ट खराब ना हो। जब मटर की ये स्टू और ठंडी होगी तो इसकी ग्रेवी और भी गाढ़ी होगी। तो कुछ मटर मैं आपको दबा कर दिखाती हूँ, ये अच्छे से पककर सॉफ्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये दब रहा है, यानी कि ये अच्छे से पक गया है। तो सेम प्रोसेस से आप एक बार मटर को इस बनाइए, बहुत आपको पसंद आएगी ये सब्जी, जिसे हम मटर की स्टू भी कह सकते हैं या फिर हम baithauaa matar भी कह सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी पसंद आते हैं तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल वाले घंटे के निशान को ज़रूर दबाइए, जिससे कि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फ्रेंड्स, वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपसे मिलती हूँ फिर से किसी नए ऑथेंटिक रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।